बिस्मिल्ला इर्मान इरहीम, असलाम लेकूम, तोड़े माई प्रेजेंटिशन टॉपिक इस पाइधन डाटासेंट टूल बॉक्स पार्ट वन सबसे पहले हम इसके कॉंटेंट्स देखेंगे, जिसमें हमारे पास आता है, write your own functions, default arguments, variable length arguments and scope, lambda functions and error handling, and पहमारे पास आता है statement सबसे पहले हमारे पास आता है, writing your function, हम किसना से अपने functions को write कर सकते हैं, यहां पर हमारे पास एक example है, जिसमें हमारे पास दो नंबर है, जिनको हमने add करना है, and पे हम उसको return कर देंगे, value को हमारे पास result आ जाएंगे, यहां पे हम जो function और caption को दे लिए हमारे पास आता है, add number a भी, अगर दो numbers को हमने add करना है, and return और result करना, return a plus b यहां पे put कर देंगे, result हमारे पास आ जाएंगे, add number function put करेंगे, 3, 5, अब print result करवाने का output हमारे पास इसकी आ जाएगे, next हमारे पास है, default arguments, variable length arguments, and scope, सबसे पहले हम देखेंगे, default arguments, यहां हमारे पास हम default value किस भी function को provide कर value को use करेंगे function को put करने, function को call करने के लिए, और without किसी भी value को use करें, यहां पे हम अगर greet करना चाहरे है, name हम put करेंगे word, return हम f लिकेंगे hello name, and पे इसको print करवालेंगे print create, print create alias, हमारे पास इसकी output आ जाएगे hello word, hello alias, next हमारे पास आ जाएता variable length arguments, इसमें हम basically दो हमारे पास की function है, जिसमें हमारे पास एक आर्स और एक क्वार्ग, अगर हमने आर्स पुट करने हम single star पुट करेंगे, अगर हमने क्वार्ग को put करने हम double star पुट करेंगे, next हमारे पास आएता scope, in python जो हमारे पास variable का scope है, वो different visibility of variables की बनाद पे है, तो हम different type of code यूज़ करके, इसके scope को यहां पे हम अगर use करें तो define function आजाएगा, global हमारे पास x आजाएगा, x की value 5 आजाएगी, return करेंगे, हम x को end पे हम इसको print कर वालेंगे, और हमारे पास output आजाएगी 15, next one is lambda functions and error handling, first of all हम देखेंगे lambda functions, जिसमें हमारे पास आजाता है, lambda xy x plus 5, print कर वालेंगे add 3 5 को, जो पह output हमारे पास 8 आजाएगा, next हमारे पास error handling, अगर हमारे पास किसी value में कोई error आजाएगा, हम इसको किस तरह से handle करेंगे, पहले हम try करेंगे, result हमारे पास 10 over 0, यहां पे हम accept function है, वो put करेंगे 0 divided by an error, print हम इसको करवाएगे, result हमारे पास आजाएगा, cannot divide by 0, last पे हमारे पास इस statement of accomplishment is cool, thank you so much